नमस्कार स्वागत करती हूं आपके और मेरे दोनों के यूट्यूब चैनल पर आप सब कैसे हैं आशा करती हूं से बहुत अच्छे होंगे खोश होंगे आज मैं आपको बताने वाली हूँ आने वाली एकादशी के बारे में शट्तिला एकादशी जो कि 6 फरवरी को है कौन से एकादशी में आपको बहुत सरे नियमों को पालन करना चाहिए अगर आप नहीं करते हैं मान लिचे अपने इकादशी का वरत नहीं भी रखा तो उसके आल्टरनेट आप क्या उपाए कर सकते हैं तो चलिए मैं आजीजीजें आपसे शेयर करूंगी लेकिन उसके पहले एक चीजें बहतर होती रहेंगे और मैं मातरानी और सभी का बहुत बहुत आभार प्रकट करती हूं कि आप लोग मेरे चैनल को प्यार दे रहे हैं इंस्टाग्राम फेस्बूक यूट्यूब ग्रो कर रहा है और मैं हर रोज यह कामना करती हूं मेरे परिवार के साथ जितने भ आपको अपने जीवन में तरक्की चाहिए अगर आप चाहते हैं कि लोग आपकी प्रशंचा करें तो दो कम से कम दिन में दो लोगों को कॉंप्लिमेंट जरूर दीजिए भले वो आपको रिलेटिव हो आपके कामवाली बाई हो या बाहर वाले हो कुछ गर्टियां हर एक यह से होती है लेकिन जिन्देगी में आप उन गर्टियों को लेकर आगे नहीं बरसकते हैं चीजों को लेड़ गो करना सीखना जरूरी है और बहतर चाहते हैं अपने जिन्दगी में तो दूसरों को जो दीजियेगा वो रिटर्न आएगा यह आपको सोचना ही है क्योंकि जैसा हम करते हैं वही हमारे पास लौट कराता है भला कीजिए ताकि भला हो सके तो मैं यह बता दूं कि शर्तिला एकादशी का जो दिन है छे फरवरी को और यह दिन है मंगलवार का बजरंग बले के कुछ चंद खास उपाय में बताऊंगे आपको हरी विष्णु माता लक में पहले भी कहा है कि तिल का प्रयोग बहुत ही खास और बहुत ही उत्ता माना गया है इसमेरे लोग गंगा नदी वेगरा में इसनान करने जाते हैं यह बहुत ही अच्छा होता है अगर आप नहीं भी गंगा में इसनान कर सकते हैं नदी नहीं है आपके घर के आसपस USA, Canada, अफ्रिका कहीं पर भी लोग रहते हैं आप गंगा चल या होली वाटर लेके पाने में एक जो बुन डालके जरूर सर के ओपसे नहीं थोड़े से काले तिल जिससे ब्लैक सिसम भी कहते हैं उसे लेकर पानी में डालकर नहीं भोले नात को जब भी अभिशेख करते हैं काले तिल देकर अभिशेख जरूर करिए इस मैने में और इस दिन का तो बहुत जादा महरत है बोलना क्या पूजा अवशे करें अगर आप सूरे को अर्ग दे रहे हैं अगर क्या देना ही चाहिए सुबह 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 सन्राइज का टाइम देखकर सूरे को अर्ग दीचे कि सूर्य और चंद्र जो है हमारे पात प्रतक्ष देवता है जो प्लानेट है वो हमें दिखते हैं और इनकी पूजा अर्चना से क्या नहीं संभव तो आपको मैं यही उपाय बताने वाली हूँ पहले चीज़ तो यह जान लेजे कि भगवान हरी विष्णु को पीले फुल अर्पी जरूर करें माता लक्ष्मी को कमल गट्टी की माला जरूर पहना है इस तरह के कमल गट्टी की माला अगर आपके घर पर नहीं है तो आप मुझसे भी और करके महुआ सकते हैं नियर इस लोकेशन में कहीं पर भी है यह हमारे पास सिद्धिक आवा जाता है ओम नमो भगवते वासु देवायर नमा का चाप तो जरूर करिया दूसरी चीज यह है कि विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ लक्ष्मी ललीता सहस्त्र नाम का पाठ भी आप इस दिन जरूर करिये नहीं कर सकते तो कम से कम सुन लिजे योट्योब में लगा दीजे अपने घर के टेप रिकॉर्डर में लगा दीजे जैसे भी मन करें उसको सुनना और उसकी जो औरा होती ही ना उसको होना बहुत सा जरूरी है चीज़े बहतर होती है लाइफ में बहुत सारे ग्रहों का निवारन है विष्णु सहस्त्र नाम कुछ चीज़ों को मैं और बताने जा रही लाज रंग का चोला इनको जरूर भेट करने चाहिए विष्णु जी को पीले रंग के ब्रीज़ उद्हिट करें लक्ष्मी 거죠 लाज को पीले रंग का चुन्री जरूर उड़ाए उड़ाए और वही चंदन का तिलग खोढने बस्तक पर लगाना चाहिए गेंदे का फूल प लोग उसको पेस्ट कर लिजे करके आपको चंदन के साथ मिक्स करने के बाद उस गेंदे के फूल को तिलक लगाना है हर रोज और देखिये मैंजिक जी हां कैसे नहीं लोग आपकी बाते सुनेंगे जरूर सुनेंगे ये बहुत ही अच्छा ट्रिक मैंने आपको बताया है जि जरूर देखेंगे आज के दिन मातालक्ष्मी को प्रशन करने के लिए 11 तिल के तेल का दिया आपको जरूर जदाना चाहिए कि सो शाम के वक्त प्रदोश काल में 6-8 बजे के बीच में अपने घर के मंदिर में तिल का तेल का दिया और उसमें थोड़े से काले तिल डालकर थोड़ी से हलदी एक चुटकी डालकर आपको ग्यारा दिया प्रजलित करना है दिये के नीचे थोड़ी से चावल या कोई भी अनाच का आसन जरूर देजिए ध्यान रहे कि तोटा हुआ ना हो ठीक है आप ऐसा करेंगे तो मातालशन प्रशन होगी धूप जरूर ये धूप करदान भी कर सकतें आज के दिन जब भी वह धूप जलेगा आपके नाम मान सम्मान प्रतिष्ठा में विद्धी होगी जी हां धूएं की तरह जैसे फैलता वह हवे के साथ में हो जाता है आपका नाम भी ऐसी तरह से पैलना शुरू हो जाएगा इसके लवा आज आज के दिन बादाम जरू खाना चाहिए आज के दिन अन मतलब यानि की चावल बिलकुल नहीं खाना चाहिए आज के दिन मसूर का दाल से शिवलिंग पर अभी शेक कर सकते हैं क्योंकि ये दिन जो है आपका मंगलवार का दिन है मंगलवार को मसूर का दाल से अगर शिवल हो जाता है आज के दिन अगर आप लेबर को दी क्लास के लोगों को या फिर आपके मज़़ूर आपके आसपस जितने भी काम कर रहे हों कि उनको अगर आप चाय पिला सकते हैं तो भी आपका मंगल स्ट्रॉंग होता है जमीन से सम्मंदित कोई कार आप जब भी रुख जा रह कि और आप यह कहिए कि आपको लक्षमी की प्राप्ति हो अब जो भी चाहते हैं मनों कामना कहते हुए जरूर इस तरह सर्पन करना चाहिए नौ बर ऐसा करने से मातालक्षमी सदैव आपके उपर प्रशन रहेंगी और लक्षमी का वास आपके घर पर जरूर होगा गाए को आज के दिन अगर गुड़ देकर और तिल मिलाकर रोटी बनाकर अगर आप उसे खिला सकते हैं वह जैसे ही खाएगी आपके परशानी हो जाएगी चूम बंतर और बिल्कुल दूर इसे भी गरीब को अगर आप ब्लैंकेट आज के दिन डान करते हैं काले रंगा कंबल डान आज के लिए मैं इजाज़त चाहती हूँ बहुत बहुत आप सभी धन्यवाद और आभार